जब इनका जन्म हुआ था मैं तो इनको तब से जानता हूँ, भगवान कसम ये पैदा हुए। हाँ हाँ हुए यार, मतलब तुम तो ऐसे सोच रहे हो जैसे गूगल से डाउनलोड किया हो। <laughs> वास्तव में पैदा हुए थे। अब पैदा हुए तो साहब क्या हुआ कि इनके पिताजी ने दाई को 21 रुपए दिए। है ऐसा रिवाज है। वो दाई ने जैसे ही बताया छोरा हुआ है, पिताजी ने तुरंत इनके निकाले और 21 रुपए दाई को दे दिए। दाई ने 3 रुपये काट के 18 रुपये वापस कर दिए। तो इनके पिताजी बोले वो क्या है, 21 रख, लड़का हुआ है। उनका बस रहने दो, अभी कितना सा है। तो आइए आप इनकी काया पर मत जाएं, बिल्कुल ना जाएं। ये क्या कर सकते हैं ये आपको दिखाएंगे और आप लोग जोरदार तालियां बजाएंगे।
हाँ छोड़ दे, पहले मैं भी यही करता था। एक तो मैं बिहार से हूं, दूसरा सोनाक्षी सिन्हा के गोत्र का हूं। मैं विद्वता की बात नहीं करूंगा साहब, आप सिर्फ मजे लो, मस्ती लो। मजा लेना बहुत जरूरी है साहब, बहुत जरूरी। नहीं, एडवांस में नहीं करना है, मजा लेना बहुत जरूरी है साहब। आप मजे लो, मजे ना हो जीवन में, मजा लेना बहुत जरूरी है। मैं ईमानदारी के साथ कहता हूं, मजा लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो मजा जवानी में राहुल ने नहीं ले पाया, बुढ़ापे में आसाराम ने ले लिया। मजा लेना बहुत जरूरी है साहब। हाँ, आप इत्मीनान से सुनो, बिल्कुल मैं तार्किक बातें करूंगा, मैं इधर उधर की कोई भी बात नहीं करता। आप सिर्फ सुनना, मजे लेना साहब। कि मजे ना हो जीवन में, मजे ना हो जीवन में तो समझो सुसाइड हो गया। कि मजे ना हो जीवन में तो समझो सुसाइड हो गया। मुझे उनकी हुनर पर डाउट हो गया, मुझे उनकी हुनर पर डाउट हो गया। और जिस बंदे की शादी पहली ही गर्लफ्रेंड से हो जाए, कि जिस बंदे की शादी पहली ही गर्लफ्रेंड से हो जाए, समझ लेना बंदा ट्राइबॉल में आउट हो गया।
आप सिर्फ मजे लो साहब। हाँ, मैं मस्ती का कवि हूं, ये सारे विद्वान कवि बुलाए गए हैं साहब। मैं इधर उधर देखो, आप सीटी मत बताओ, मेरे लक्षण खराब हो जाते हैं। हाँ, ये पादुकोण वाला हरकत मत करो। आप सिर्फ मजे लो साहब, मजा लेना बहुत जरूरी है। मैं कह रहा था साहब कि मैं लगातार 4 दिन से 13 तारीख तक, अंतिम 13 तारीख तक मैंने कोशिश करी साहब, एक भी नहीं पटी। लगातार मैं कोशिश कर रहा हूं, 13 तारीख तक अंतिम कोशिश करी साहब, एक भी नहीं पटी। आज मैं अब सोच रहा हूं बजरंग दल में शामिल हो जाऊं। नहीं, बढ़िया तो मैं कहता ही हूं, अब मैं बिल्कुल मस्ती का कवि हूं साहब। आप सिर्फ मस्ती लो, सिर्फ मस्ती लो साहब। वो इनके बहुत लक्षण खराब है। आ? ये तो हमारी मोच है जो इज्जत बची हुई है। तो बहुत लक्षण खराब है तेरे यार। आ? मैं कह रहा था कि सिर्फ आप मस्ती लो, बिल्कुल मैं तार्किक बातें करूंगा, इधर उधर की मैं कोई बात करता नहीं साहब, बिल्कुल इधर उधर की कोई बात नहीं करता। आलिया को जीरो फिगर पसंद है, हैं करने की क्या बात है इसमें? हा? कि आलिया को जीरो फिगर पसंद है, करीना को भी जीरो पसंद है। अब पिछले कुछ दिनों से राहुल बाबा को अब जीरो पसंद आने लगा है। नहीं, बिल्कुल तार्किक बातें करता हूं, बिल्कुल तार्किक बातें, इधर उधर की कोई भी बात नहीं करना साहब, बिल्कुल इधर उधर की कोई भी बात नहीं करनी। कि पहले शराब बनी होगी, कि पहले शराब बनी होगी, सुनना वैलेंटाइन डे के लिए आप मस्ती लेना कि पहले पहले शराब बनी होगी तब शबाब बना होगा, कि पहले शराब बनी होगी फिर शबाब बना होगा। अरे होठों के रिसर्चर से पूछो, कि होठों के रिसर्चर से पूछो, अरे कैसे गुलाब बना होगा।
बिल्कुल मैं तार्किक बातें करता हूं साहब, इधर उधर की बात करना ही नहीं। आज मैं और कल मैं सिरसा आया, पहले तो मैं इस धरती को प्रणाम करता हूं, सिरसा की धरती को प्रणाम करता हूं। मैंने यहाँ आने के बाद मुझे जानकारी मिली कि यहाँ भी वैलेंटाइन संत जी रहते थे पहले। हाँ, ये मेरा दुर्भाग्य है कि मैं गुफा तक अभी तक नहीं पहुंच पाया हूं। तो मैं बिल्कुल तार्किक बातें करूंगा साहब, मैं इधर उधर की कोई बात नहीं करूंगा। वो कल मैं यहां पहुंचा, सिरसा पहुंचा, मैंने देखा कि एक बंदा खुले में लघु शंका परित्याग कर रहा था। बिल्कुल तार्किक बात है। एक बंदा, सुनना दादा, कि एक बंदा खुले में लघु शंका परित्याग कर रहा था। मैंने कहा भाई साहब आपके घर शौचालय है फिर भी बाहर कर रहे हो, ये तो सभ्यता के विरुद्ध है। उसने जो जवाब दिया, जवाब आप तक पहुंचे तो ताली उठाना। मैंने कहा भाई साहब आपके घर शौचालय है फिर भी बाहर कर रहे, ये तो सभ्यता के विरुद्ध है। उसने कहा भाई बांके मैं विपक्ष में हूं, मोदी जी के स्वच्छता अभियान का विरोध कर रहा हूं। अच्छा, मैं बाजार गया साहब, और मैं पिछले दिनों बाजार गया, मैंने आलू वाले से शिकायत करी। मैंने कहा भाई साहब आपके आलू में अब पहले जैसा स्वाद नहीं रहा। मैंने कहा भाई साहब आपके आलू में अब पहले जैसा स्वाद नहीं रहा। उसने कहा इसका कारण तो मोदी जी हैं। मैंने कहा आलू के स्वाद बिगड़ने में मोदी कारण? बोला हाँ, जब से उन्होंने खेत में शौच बंद करवा दी है आलू का स्वाद ही बिगड़ गया है। मैं किसी पार्टी का आदमी नहीं हूं साहब, मैं ईमानदारी की बात कर रहा हूं। मैं किसी पार्टी का आदमी नहीं हूं, मैं सिर्फ अपनी पत्नी का आदमी हूं।
और आदमी होना ये बड़ी बात है। नहीं नहीं, मैं आम आदमी की बात नहीं कर रहा। हाँ, वो मैं जीरो फिगर की बात नहीं कर रहा। उधर पिछले दिनों वो मोदी जी और राहुल जी में एक संधि हो गई। हाँ, चुनाव संपन्न होने के बाद दोनों में संधि हुई। बोले देखो तुमको 0 आया है, मेरे को 7 आया है, दोनों संधि कर लेते हैं, तो इस तरह से 70 हो जाएंगे दोनों, फिर सरकार हम बनाएंगे। तो मैं बिल्कुल तार्किक बात, में इधर उधर की कोई बात नहीं करूंगा साहब, बिल्कुल इधर उधर की कोई बात नहीं करना, बिल्कुल तार्किक बातें आप तक पहुंचाता हूं। और पिछले दिनों किम जॉन, ट्रंप और राहुल जी तीनों एक ही टेबल पर बैठे थे और तीनों लंबी लंबी छोड़ रहे थे। मस्ती लेना साहब, तीनों लंबी लंबी छोड़ रहे थे। किम जॉन, मेरे टेबल पर न्यूक्लियर बम का बटन लगा हुआ है, जब चाहूं दबा सकता हूं। अब ट्रंप कहां पीछे रहने वाला था, बोला देखो तेरे से बड़ा न्यूक्लियर बम का बटन मेरे टेबल पर लगा है, मैं भी जब चाहूं दबा सकता हूं। अब इस बार राहुल जी की बारी आई, बात पहुंचे तो ताली उठाना, बोला दबा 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 कर देख ले, वोट तो आम आदमी को ही जाएगा। मैं बिल्कुल तार्किक बातें करता हूं साहब। पाकिस्तान पाकिस्तान पे तो मैं बात करता ही नहीं, क्या करना मुट्ठी भर पाकिस्तान के लिए बात साहब, क्या करना, हम हास्य वाले तो ऐसे ही निपटा देते हैं। क्या बात करनी पाकिस्तान के लिए? मेरा तो मानना है हम तो ऐसे भी निपटा सकते हैं। मेरा मानना है साहब, 2 किलो आटे की रोटी बनाकर पाकिस्तान में उछाल दो, 70% तो ऐसा ही लड़ झगड़ कर मर जाएंगे। अलग से मारने की क्या जरूरत है साहब? और पिछले दिनों अन्ना जी मिल गए, कहने लगे अगर इस बार पाकिस्तान से युद्ध हुआ तो बॉर्डर पर मैं भी लड़ने जाऊंगा। मैंने कहा भाई साहब आप तो रहने ही दो, अगर आप भारत का भला चाहते हो, उपकार चाहते हो, तो पाकिस्तान में भी एक केजरीवाल पैदा कर दो।
इधर उधर की कोई बात करनी नहीं साहब, बिल्कुल तार्किक बात। वो चीन आए दिन आंखें दिखाते रहता है साहब, आए दिन आंखें दिखाते रहता है, जिसकी ये छोटी छोटी आंखें हैं। हमारे यहां तो मरने के बाद भी पूरी खुली रह जाती है, पूरी खुली रह जाती है। अच्छा, वहां के लोगों को आपने देखा, ये साइज है साहब, ये हाइट है उनकी साहब। अगर चीन में आपको कोई भी बंदा 6 फुट का नजर आ जाए तो आप समझ लेना कि हमारे पूर्वजों ने वहां की तीर्थ यात्राएं की होंगी। कोई बात नहीं करनी साहब इधर उधर की, हा? बिल्कुल तार्किक बातें करते हैं साहब। और पिछले दिनों में दिल्ली गया साहब, वहां एक होर्डिंग लगी हुई थी, उस पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ था, 100 रुपये में मुख्यमंत्री बनने का तरीका सीखो। नहीं, ईमानदारी की बात कर रहा हूं कि 100 रुपये में मुख्यमंत्री बनने का तरीका सीखो। मैं गया साहब, अंदर गया, देखा कमबख्त मफलर बांधना सिखा रहे थे। नहीं, बिल्कुल तार्किक बातें। परिमल जी बहुत अच्छा सुन रहे हैं। और ये कम बड़ी बात नहीं है कि साथ में पत्नी बैठी हूं फिर भी आनंद वो ले रहे हैं। हम लोगों की तो हिम्मत नहीं बनती है, इतना आनंद ले रहे हैं। 4 पंक्तियां आप तक पहुंचाता हूं कि आपके जीवन में कभी गम ना हो दादा, कि आपके जीवन में कभी गम ना हो, आपकी आंखें आंसुओं से नम ना हो। अरे एडवांस में मत करो। कि आपके जीवन में कभी गम ना हो, आपकी आंखें आंसुओं से नम ना हो, और आपको मिले रोज रोज नई गर्लफ्रेंड। कि आपको मिले रोज रोज नई गर्लफ्रेंड, किसी की उम्र 76 से कम ना हो।
मैं महिला शक्ति को प्रणाम करता हूं साहब। यहाँ भी एक बच्ची बैठी हुई है, बहुत सारी महिलाएं बैठी हुई हैं, सबको मैं प्रणाम करता हूं। आज महिलाओं की उपस्थिति हर विभाग में, हर जगह समान रूप से हो गया ऐसा, हर विभाग में साहब। पर एक विभाग ऐसा भी है साहब, आपको एक भी महिलाएं नहीं मिलेंगी, वो है दमकल विभाग, फायर ब्रिगेड। एक भी महिलाएं नहीं मिलेंगी साहब, क्योंकि महिलाओं का काम आग बुझाना नहीं। अच्छा, तालियां भी वही लोग बजा रहे हैं जिनके घर आग लगी हुई है। मैं बिल्कुल तार्किक बातें करता हूं साहब, महिलाओं के बारे में मैं ऐसा ही नहीं कहता, बिल्कुल तार्किक। मैंने तो दादा, मैंने एक बच्चे से पूछ लिया, मैंने एक बच्चे से पूछ लिया कि बेटे बताओ जिलेबी, मैंने एक बच्चे से पूछ लिया कि बेटे बताओ जिलेबी को स्त्रीलिंग क्यों कहते हैं? बच्चा बोला क्योंकि वो टूट सकती है पर सीधी नहीं हो सकती। नहीं, बिल्कुल तार्किक बात है। और दादा पिछले दिन आ गया मेरे घर, मैं अपनी पत्नी के साथ बैठा था। इसमें है करने की क्या बात है, पत्नी मेरी है। हा? मैं अपनी पत्नी के साथ बैठा था और कहने लगे दादा भाई बांके तुम्हारी जोड़ी तो राम सीता की जोड़ी है। मैंने कहा खाक राम सीता की जोड़ी है, ना वो धरती में समाती है ना उसे कोई उठा के ले जाता है। मैं महिला शक्ति को प्रणाम करता हूं साहब, बहुत बहुत प्रणाम करता हूं। प्रणाम तो मैं ऐसे करता हूं कि सुबह सुबह बिस्तर छोड़ते ही सर्वप्रथम पत्नी श्री के चरण स्पर्श करता हूं। इसमें है करने की बात नहीं है, आप भी किया करो, मन मिजाज मस्तिष्क स्वस्थ रहेगा। लेकिन इसके बावजूद भी मैं कहता हूं साहब कि प्यार के मामले में महिलाएं बड़ी निष्ठुर होती हैं, हम पुरुष कोमल होते हैं। मैं उदाहरण देकर के बताता हूं साहब, उदाहरण देके बताता हूं कि महिलाएं कैसे निष्ठुर होती हैं और हम पुरुष कैसे कोमल होते हैं। आप मोटरसाइकिल से जा रहे हो, पीछे पीछे स्कूटी से एक खूबसूरत सी महिला आ रही है, आपकी मोटरसाइकिल खराब हो गई, वो महिला मुड़कर नहीं देखेगी, आगे निकल जाएगी, इतनी निष्ठुर होती है। अब इसी प्रश्न को आप उल्टा कर दो, इस बार उसकी स्कूटी खराब हो जाए, हम पुरुषों में तो मैकेनिक की आत्मा समा जाती है।
हम पुरुष प्यार करना जानते हैं साहब, परिस्थितियां कोई भी हो, ट्रैफिक जाम में हर कोई फंसता है। आप भी फंसे होंगे सर, फंसना पड़ता है। हाँ, आप भी फंसे होंगे, हर कोई फंसता है साहब। पर मेरा मानना है कि सामने की स्कूटी पर कोई ढंग की बैठी हो तो ट्रैफिक जाम भी अच्छा लगता है। नहीं, ईमानदारी की बात कर रहा हूं सर, बिल्कुल दुनिया की जितनी भी पत्नियां हैं, बिल्कुल तार्किक बात कि दुनिया की जितनी भी पत्नियां हैं अपने पति की बहनों को वो प्यार से नहीं देखती हैं। बिल्कुल तार्किक बात कि दुनिया की जितनी भी पत्नियां हैं अपने पति की बहनों को वो प्यार से नहीं देखती। पर हम पतियों को देख लीजिए, उनकी बहनों को हमेशा और हमेशा प्यार की ही नजरों से देखते हैं। यह हम पुरुषों की महानता है साहब, पर हम अपनी महानता का ढिढोरा नहीं पीटते। यह तो सिर्फ हंसने हंसाने की बात थी साहब। मनुस्मृति अध्याय 3 श्लोक 56 में लिखा है कि यत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता। नहीं, इसमें ताली बजाने वाली कोई बात नहीं है। मैं मनुस्मृति अध्याय 3 श्लोक 56 इसलिए कह रहा हूं कि लगना चाहिए, मंच से कोई तो पढ़ा लिखा है। हाँ, कहीं पर जयशंकर प्रसाद लिखते हैं कि नारी तुम केवल श्रद्धा हो। तब मुझे भागलपुर की कवित्री आभा पूर्वे की पंक्तियां याद आती है कि नारी तुलसी दल रहे, कि नारी तुलसी दल रहे बेलपत्र मधुगंध, कि नारी तुलसी दल रहे बेलपत्र मधुगंध, गमले का कैक्टस नहीं नभ का शीतल चंद, नारी सीता शारदा अनुसुईया की रीत, जीवन की यह मोक्षदा, वेदों का संगीत, वेदों का संगीत, वेदों का संगीत। तब मुझे मेरी ही लिखी हुई 4 पंक्तियां याद आती हैं साहब, कभी मैंने लिख रखी थी कि नारी नारी लोकसभा विधानसभा की थाल में परोसी जाने वाली व्यंजना नहीं, कि नारी नारी लोकसभा विधानसभा की थाल में परोसी जाने वाली व्यंजना नहीं, नारी समाज का दूसरा पहिया है जो बनाए रखती है संतुलन, जो बनाए रखती है संतुलन।
मैं स्थापित करने की कोशिश करता हूं साहब, मैं स्थापित करने की कोशिश करता हूं, नारी शक्ति को मैं स्थापित करने की कोशिश करता हूं। नारी सिर्फ अर्पण समर्पण भेंट वस्तु नहीं है साहब, इसके अलावा भी बहुत कुछ है। ये जानने की जरूरत है, समझने की जरूरत है कि नारी नारी तुम्हारा मौन रहना, बात आप तक पहुंचे तो ताली उठाना, कि नारी नारी तुम्हारा मौन रहना संसार में फल फूल रहे दुरात्माओं को जीवन देने के समान है। कि नारी तुम्हारा मौन, आप याद करना देवरिया, मुजफ्फरपुर, दिल्ली जैसे अन्य राज्यों में, अन्यत्र राज्यों में और भी कई अन्यत्र राज्यों में जो महिलाओं के साथ घटनाएं घट रही हैं वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। आप पंक्तियां पहुंचाता हूं कि नारी नारी तुम्हारा मौन रहना संसार में फल फूल रहे दुरात्माओं को जीवन देने के समान है। कि उठो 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 कि नींद से उठो, कि उठो कि नींद से उठो, जहां हो वहीं से उठो, कि उठो कि नींद से उठो, जहां हो वहीं से उठो, उठो कि गहराती चुप्पी के खिलाफ उठो, कि उठो कि गहराती चुप्पी के खिलाफ उठो, उठो कि बहसी दरिंदों के विरुद्ध उठो, कि उठो कि बहसी दरिंदों के विरुद्ध उठो, उठो कि कार्तिक में बौराए आवारे कुत्तों के विरुद्ध उठो, कि उठो कि उठो उठो कि कार्तिक में बौराए आवारे कुत्तों के विरुद्ध उठो, उठो तो चंद्रमुखी नहीं, कि उठो तो चंद्रमुखी नहीं ज्वालामुखी बंधक उठो, कि उठो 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 तो चंद्रमुखी नहीं ज्वालामुखी बंधक उठो, जला दो जला दो दुरात्माओं की नीड़ को, जला दो दुरात्माओं की नीड़ को, बनकर दामनी एक भी शुंभ निशुंभ बचने ना पाए, कि एक भी शुंभ निशुंभ बचने ना पाए, उसके रक्त बीज धरा को छूने ना पाए, उन रक्तों का पान कर धर विकराल रूप चामुंडा चंडी कालिका, चामुंडा चंडी कालिका।
नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल जैन
और मैं नोनी जैन। Namokar Channel पर आपका हार्दिक स्वागत है।
सभी प्रकार के कार्यक्रम
चाहे वो धार्मिक हो, राजनीतिक हो या फिर सांस्कृतिक,
की फुल HD quality में रिकॉर्डिंग कराने और उसे चैनल पर प्रसारित कराने के लिए हमसे आज ही संपर्क करें।
संपर्क सूत्र आपको वीडियो में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देर किस बात की?
तो देर किस बात की।